हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मैं Amit Sharma Khan global studies platform पर आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे। <clears throat> बच्चों, आज हम मैथ्स का एक important chapter ratio and proportion देखेंगे और उसके फंडामेंटल कंसेप्ट देखेंगे। रेशियो एंड Proportion मतलब अनुपात और समानुपात। अनुपात और समानुपात एक मतलब जिसे बोलते हैं ना फाउंडेशन है अर्थमेटिक की। अर्थमेटिक की फाउंडेशन का मतलब है कि मैक्सिमम चैप्टर्स जो आप देखेंगे रेशियो एंड Proportion जो है वो सभी में यूज होता है। चाहे आप इवन यदि आप मेंसुरेशन करोगे तो उसमें रेशियो Proportion यूज हो रहा होगा, यदि आप परसेंटेज देखोगे तो वहां भी रेशियो Proportion के क्वेश्चन आ जाते हैं, मिक्सचर एंड एलिगेशन में तो ratio Proportion काफी यूज होता है। तो कहने का मतलब ये है कि जहां जहां अनुपात नाम का शब्द आने लगे वहां वहां समझ लाओ कि आपका रेशियो एंड Proportion के कंसेप्ट स्टार्ट हो चुके हैं। ठीक है, तो आज हम इसके फंडामेंटल कंसेप्ट को देखेंगे कि रेशियो एंड Proportion एग्जैक्टली होता क्या है, इसके क्वेश्चन किस थीम पर बनते हैं, कौन कौन सी कैटेगरीज होती हैं, क्या थ्योरी होती है इसकी, तो इसको पूरी जानकारी आज हम इस क्लास में उपलब्ध कराएंगे। ठीक है, तो आप बने रहेंगे हमारे साथ में। चलिए स्टार्ट करते हैं रेशियो एंड Proportion. यदि हम रेशियो Proportion की बात करते हैं तो सबसे पहले मैं लिख देता हूं, रेशियो Proportion में सबसे पहले नाम आता है अनुपात, मतलब रेशियो। क्या नाम आता है? अनुपात। यदि हम बात करते हैं अनुपात की, अनुपात मतलब रेशियो। जो बच्चों रेशियो होता है, रेशियो मतलब अनुपात, ये जो अनुपात होता है ये होता है क्या एग्जैक्टली? बहुत सारे बच्चे होते हैं जो सीधे क्वेश्चंस पर मूव कर जाते हैं। जो बच्चे सीधे क्वेश्चंस पर मूव करते हैं उन्हें पूरे लाइफ टाइम मैथ्स में दिक्कत होती है। क्यों? क्योंकि उनका बेसिक क्लियर नहीं होता है, उन्हें पता ही नहीं होता है कि वो कौन सा चैप्टर कर रहे हैं, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, इसकी थीम क्या है, क्वेश्चन की पहचान कैसे करें। वो सीख भी जाते हैं तो क्वेश्चन की पहचान नहीं कर पाते। तो वो कब तक होता है? जब तक आपकी थ्योरी क्लियर नहीं है। तो पहले आज हम क्या करने वाले हैं, थ्योरी पर एंड टू एंड काम करेंगे और साथ में क्वेश्चन भी लगाते रहेंगे। ठीक है, फिर हम जितनी थ्योरी पढ़ी है उस पर मिक्स क्वेश्चन देखेंगे। तो देखिए, जब हम रेशो की बात करते हैं, अनुपात की बात करते हैं, तो मैं ये कहूंगा दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक एक जैसी राशियों के बीच तुलना करने को अनुपात कहते हैं। Comparative relation between two and more than two quantities of same type is called ratio. दो या दो से अधिक एक जैसी राशियों के बीच तुलना करने को ही अनुपात कहते हैं। तो यहां पर मैंने एक डेफिनेशन में यूज किया है शब्द दो या दो से अधिक एक जैसी। So what do you mean by कि एक जैसी का मतलब है क्या? ठीक, of same type, of same type का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है बच्चों, यदि मैं आपसे कहने लगूं कि आप पांच किलोग्राम और मैं आपसे कहने लगूं आप पांच किलोग्राम और पंद्रह किलोग्राम का रेशो बताओ, तो आप क्या करोगे, अनुपात लोगे इस तरीके से, किलोग्राम से किलोग्राम काट दोगे, पांच से काटोगे इसे एक बार और पांच से काटोगे इसे तीन बार।
तो ये हो गया एक अनुपात तीन। अब ये जो एक अनुपात तीन है ये क्यों लिख पाए आप? क्योंकि आपको पता है यहां भी किलोग्राम है, यहां भी किलोग्राम है, तो ये एक जैसी राशि है, इसलिए किलोग्राम से किलोग्राम कट गया। और आपको पता होना चाहिए कि अनुपात का कोई मात्रक नहीं होता, ठीक है, there is no unit of ratio, कोई भी यूनिट नहीं होती है। अब यदि मैं आपसे कहने लगूं कि पांच किलोग्राम का रेशो बताओ आप, मैं यहां पर बोल देता हूं पांच सौ ग्राम के साथ में, किसके साथ में? पांच सौ ग्राम के साथ में। Then we are unable to find the ratio of these quantities. क्यों? हम बिल्कुल नहीं बता पाएंगे। क्यों नहीं बता पाएंगे? क्योंकि यदि आप यहां पर ध्यान से देखेंगे तो यहां किलोग्राम है और यहां क्या है? ग्राम। अब होगा क्या, यदि हमें करना ही है सॉल्व, हमने ठान लिया कि हमें करना है, तो या तो किलोग्राम को किस में बदलना पड़ेगा? ग्राम में, या ग्राम को किस में बदलना पड़ेगा? किलोग्राम में। उसके बाद ही अनुपात जनरेट हो पाएगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। तो मैंने क्या बोला था, दो या दो से अधिक एक जैसी राशि, दो या दो से अधिक एक जैसी राशियों के बीच तुलना करने को ही अनुपात कहते हैं, ठीक है। Comparative relation between two and more than two quantities of same type, point to be noted, of same type is called ratio. अब जब हम रेशो की बात कर ही रहे हैं तो रेशो में आपको पता होना चाहिए कि यदि मैं ऐसा लिख देता हूं कि ए अनुपात बी, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब वास्तव में होता है कि we are going to compare these two numbers, तो इसे बोलते हैं ए अपॉन बी। ए अनुपात बी का मतलब ए बटे में बी। जो ए होता है इसे इंग्लिश में तो एंटीसीडेंट बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं अग्रपद। अग्रपद मतलब एंटीसीडेंट, ठीक है। बी को बोलते हैं हम पश्चपद। क्या बोलते हैं? पश्चपद, मतलब कॉन्सिक्वेंट बोलते हैं, कॉन्सिक्वेंट बोलते हैं, ठीक है। अब ये तो हमने जान लिया कि अनुपात है क्या। अब ये भी जान चुके हैं कि अनुपात में एक जैसी राशियों का मतलब क्या है। अनुपात में ये भी जान गए कि ए अनुपात बी का मतलब ए बटे में बी होता है, ए को अग्रपद यानी एंटीसीडेंट बोलते हैं, बी को पश्चपद यानी कॉन्सिक्वेंट बोलते हैं। अब हम जानते हैं टाइप ऑफ रेशो। जब हम टाइप ऑफ रेशो पे आते हैं तो ये हमारे कई प्रकार के रेशो आ जाते हैं। नंबर एक तो अनुपात है, तो अनुपात तो हम जान चुके हैं क्या होता है। नंबर दो पे आता है मिश्रित अनुपात, जिसे बोलते हैं मिक्स रेशो या कंबाइंड रेशो। फिर आता है वर्गानुपात, जिसे हम बोलते हैं डुप्लीकेट रेशो, ठीक है। फिर आता है घनानुपात, जिसे बोलते हैं हम ट्रिप्लिकेट रेशो। फिर आता है वर्गमूल अनुपात, जिसे हम क्या बोलते हैं, सब डुप्लीकेट रेशो। फिर आता है घनमूल अनुपात, सब ट्रिप्लिकेट रेशो। फिर आता है विलोम अनुपात, इनवर्स रेशो। फिर आता है समानुपात, Proportion. तो ये सारी कैटेगरीज हैं किसकी, अनुपात की। तो हम वन बाई वन करके इन्हें भी जानेंगे, नहीं जानेंगे तो इन पर क्वेश्चन पूछ लिए हैं एसएससी ने। अब यदि वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ गए तो दिक्कत हो जाएगी, चाहे वो सीएचएसएल है, चाहे वो सीपीओ है, चाहे वो सीजीएल है, सभी में इसके क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जब सभी में पूछे गए तो भाई हमें ये थ्योरी तो पढ़नी पड़ेगी। वो अचानक से बोल देगा कि ए और बी का घन मूलानुपात इतना है, ठीक है, तो वो कुछ और वैल्यू आगे चल के पूछ लेगा आपसे। अब जिसे यही नहीं पता कि घनमूलानुपात क्या होता है, ट्रिप्लिकेट रेशियो किसे कहते हैं, सब ट्रिप्लिकेट, तो वो कैसे करेगा, ठीक है। तो इसीलिए आपको ये टर्मिनोलॉजी क्लियर होनी चाहिए। जब हम टर्मिनोलॉजी की बात कर रहे हैं तो हम यहां से स्टार्टिंग करते हैं टर्मिनोलॉजी की। सबसे पहले हम बोलते हैं मिश्रित अनुपात। किसको करते हैं? मिश्रित अनुपात को, ठीक है।
जिसे हम कंबाइंड रेशो भी कहते हैं बच्चा और मिक्स रेशो भी कहते हैं। बिल्कुल आराम से चलेंगे, कोई तसल्ली से चलेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। जो मैथ्स में जल्दबाजी दिखाता है उसे मैथ्स नहीं आता है, ठीक है, सच्चाई है। मैथ्स में कब जल्दबाजी दिखाते हैं? जब हमारी कमांड हो जाती है, जब हमें एक एक कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, जब हमारा एक चैप्टर का कई बार रिवीजन होता है, तब उसके बाद में आप स्पीड अप करोगे प्रोसेस को, ठीक है। तो जब हम मिश्रित अनुपात की बात करते हैं, जिसे मिक्स रेशियो कंबाइंड रेशियो कहते हैं, तो ये होता क्या है? जब हम देखते हैं कि हमारे पास में कोई अनुपात इस तरीके से ए अनुपात बी, दूसरी तरफ एम अनुपात एन, तीसरी तरफ पी अनुपात क्यू, तो हमें इसका मिक्स रेशो बताना है। तो मिक्स रेशो निकालने का सबसे बढ़िया तरीका क्या होता है कि जो इनके अग्रपद है उनकी गुणा करनी स्टार्ट कर दो। तो ये अग्रपद है एंटीसीडेंट, ये भी एंटीसीडेंट यानी अग्रपद है, ये भी अग्रपद है, तो सारे अग्रपद एक साथ ले लो, जैसे ए, एम और पी। रेशो में जो बच गए पश्चपद वो लिख लो बी, एन, क्यू। ये हमने रेशो बना लिया, इसे क्या बोलेंगे अब हम, जो कॉमन दिखेगा उसे कैंसिल आउट कर देंगे, इसे लीस्ट फॉर्म में ले आएंगे, जो कॉमन कॉमन चीजें उन्हें काटा कूटी कर लेंगे और जो अनुपात बनेगा that is called mix ratio, उसी को कहेंगे मिश्रित अनुपात। इसका एक एग्जांपल हमने यहां से तो इसकी थ्योरी क्लियर की है, इसका एक एग्जांपल ले लेते हैं सो that हमारी क्लैरिटी और अच्छी रहे कि भैया मिक्स रेशो में कैसे पूछ लेता है। वो आपसे कहेगा कि दो अनुपात तीन, छह अनुपात पांच, दस अनुपात सात का मिश्रित अनुपात बताओ। मिश्रित अनुपात मतलब मिक्स रेशो, ठीक है, बताओ। तो जब हम मिश्रित अनुपात बताने की बात करेंगे तो जो अग्रपद है उनकी गुणा करेंगे दो छह दस, तो दो गुणा छह गुणा दस और बटे में जो पश्चपद है तीन पांच सात उन्हें ले लेंगे, तीन पांच सात। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, यहां तीन से ये कैंसिल आउट हो जाएगा दो बार, पांच से ये कैंसिल आउट हो जाएगा दो बार, अब तो कुछ कैंसिल आउट हो ही नहीं रहा है, तो दो दूनी चार दूनी आठ और बटे में सात, तो ये कहलाएगा आठ बटे सात। और आठ बटे सात का मतलब होता है क्या एग्जैक्टली रेशियो की फॉर्म में क्या बोलते हैं हम इसे, एट रेशियो सेवन, आठ अनुपात सात।
ठीक है, ये आपका आंसर। तो मिश्रित अनुपात में ऐसे क्वेश्चंस पूछता है, वो आपको दो रेशियो, तीन रेशियो, चार रेशियो दे सकता है, वो उसकी मर्जी है। ठीक है, आपको बहुत ही नॉर्मल सा कंसेप्ट यूज करना है, जो अग्रपद होते हैं उनकी मल्टीप्लाई करनी है, पश्च पदों की मल्टीप्लाई करनी है, जो रेशियो क्रिएट हो रहा होगा उसे लिख देंगे। ठीक है, अब जिसे मिश्रित अनुपात ना पता हो वो तो कंफ्यूज होगा। अब ये सॉल्व करने के बाद आपको ऐसा लग रहा होगा कि सर ये तो बहुत ही ईजी है। हाँ बच्चा बिल्कुल ईजी है, लेकिन कब, जब आपको पता हो। ठीक है, अब हम अगली तरफ बढ़ रहे हैं, इसे बोलते हैं वर्गानुपात, डुप्लीकेट रेशियो। डुप्लीकेट रेशियो की यदि हम बात करते हैं तो जैसे हमारे सामने एक रेशियो दिया ए अनुपात बी, तो देखो नाम से स्पष्ट है हिंदी में तो वर्गानुपात, तो ए और बी के वर्गों का अनुपात, वर्गों का अनुपात। इंग्लिश में भी क्लियर है, डुप्लीकेट, डुप्लीकेट का मतलब ए और बी का डुप्लीकेट कौन होगा, ए और बी होगा। अरे डुप्लीकेट मूवी देखी है, उसमें क्या होता है भाई, डुप्लीकेट मूवी में शाहरुख खान का डुप्लीकेट शाहरुख खान ही है, तो डुप्लीकेट का मतलब होता है एग्जैक्ट कॉपी होना। तो ए और बी का डुप्लीकेट ए और बी, इन्हें मिक्स कर दो, तो अग्रपद की अग्रपद में गुणा, पश्चपद की पश्चपद में गुणा, तो क्या हो जाएगा A into A A square, B into B B square. तो हम इसे सीधे कह सकते हैं ए स्क्वायर अनुपात बी स्क्वायर। तो हम यहां पे ही लिख देता हूं मैं इसे, ए अनुपात बी का वर्गानुपात यानी डुप्लीकेट रेशो, मतलब वर्गों का अनुपात होता है ये हो गया। ठीक है, अब मैं यहीं पर आपसे क्वेश्चन पूछ लूं कि भाई ये बताओ पांच अनुपात सात का वर्ग अनुपात क्या है, what is the duplicate ratio of five ratio seven. पांच अनुपात सात का वर्ग अनुपात क्या है? तो पांच अनुपात सात के वर्ग अनुपात को जिस समय आप सॉल्व करेंगे तो क्या करने वाले हो, पांच का वर्ग अनुपात में सात का वर्ग, तो पांच का वर्ग कितना हो जाएगा भाई पच्चीस, और सात का वर्ग क्या हो जाएगा भैया उनचास। तो करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा twenty five ratio forty nine, पच्चीस अनुपात उनचास। ये क्या हो गया, वर्ग अनुपात हो गया। मैंने इसकी थ्योरी क्लियर कर दिया आपको और इसके एक एग्जाम्पल समझा दिया सो that आपको कोई दिक्कत ना हो। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं। वर्गानुपात के अलावा और क्या पूछेगा आगे, वो पूछ लेगा घनानुपात। क्या पूछेगा, घनानुपात, जैसे क्या बोलते हैं हम, ट्रिप्लिकेट रेशो।
ट्रिप्लिकेट रेशियो का मतलब देखो नाम से स्पष्ट हो रहा है कि घनानुपात मतलब घनों का अनुपात, घनानुपात मतलब घनों का अनुपात मतलब उनके क्यूब का रेशो। जब हम क्यूब के रेशो की बात करेंगे तो ए और बी का घन अनुपात क्या हो जाएगा, ए क्यूब अनुपात में बी क्यूब, ए क्यूब अनुपात में बी क्यूब। अब इसका एक क्वेश्चन देख लेते हैं। मान के चलिए आपसे कहने लगे तीन अनुपात दो का घन अनुपात बताओ, find the triplicate ratio of three ratio two. तो आपको करना क्या है कि तीन का घन क्या हो जाएगा, थ्री का क्यूब लिख लेंगे, दो का घन क्या हो जाएगा, दो का क्यूब लिख लेंगे, तीन के घन का मतलब क्या हो जाएगा भैया, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, दो के क्यूब का मतलब क्या हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, और ये आपका फाइनल आंसर सत्ताईस अनुपात आठ। ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारा घनानुपात हो गया। घनानुपात से थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं और क्या पूछ लेता है वो घनानुपात के अलावा, इनका रिवर्स, जैसे वर्ग अनुपात था तो वर्ग मूलानुपात, जिसे क्या बोलते हैं, सब डुप्लीकेट। वो तो डुप्लीकेट था, ये सब डुप्लीकेट है, मतलब उसका उल्टा है। ठीक है, तो यहां पर जब हम सब डुप्लीकेट रेशियो की बात करेंगे तो जैसे हमने लिखा ए अनुपात बी, तो इसका हमें सब डुप्लीकेट रेशियो चाहिए, मतलब कि वर्गमूलानुपात चाहिए। तो वर्गमूलानुपात देखो नाम से स्पष्ट है, यदि आप इसे संधि विच्छेद करेंगे, इसे सेग्रीगेट करेंगे, ब्रेकअप करेंगे इसका, तो क्या हो जाएगा, वर्ग मूला अनुपात, वर्गमूलों का अनुपात। ठीक है, वर्गमूल और अनुपात, तो वर्गमूलों का अनुपात, तो ए का वर्गमूल, ए का स्क्वायर रूट क्या होता है, ये स्क्वायर रूट ऑफ ए लिखेंगे इस तरीके से, बी के स्क्वायर रूट को स्क्वायर रूट ऑफ बी लिखेंगे और दोनों का रेशियो ले लेंगे। ये एग्जाम्पल क्रिएट कर लेते हैं, ज्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा। तो एग्जाम्पल क्या है इसका, हम मान के चलिए हमसे पूछ लेता है चार अनुपात नौ का वर्गमूल अनुपात बताओ, find the square, find the sub duplicate ratio four ratio nine. तो आपको क्या करना है, चार का वर्गमूल लेंगे, अनुपात में नौ का वर्गमूल लेंगे, तो चार का वर्गमूल क्या आने वाला है यहाँ से दो, नौ का वर्गमूल क्या आने वाला है यहाँ से तीन, तो दो अनुपात। ठीक है, अब आप में से कोई कहने लगे कि सर ऐसी कोई वैल्यू हो जिसका स्क्वायर रूट ना निकल पाए, तो स्क्वायर रूट में रहने देंगे। ठीक है, जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं, मान के चलिए आपसे कहता है कि तीन अनुपात चार का वर्गमूल अनुपात बताओ, तो इसे तो स्क्वायर रूट ऑफ थ्री लेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ फोर लेंगे, तो स्क्वायर रूट ऑफ थ्री तो थ्री ही रहेगा, स्क्वायर रूट ऑफ फोर जो वो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, और ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, वर्गमूल अनुपात हो गया। ठीक है, तो उम्मीद है यहां तक आपको समझ में आया होगा।
अच्छे समझ में आया होगा। क्लास को आगे बढ़ाते हैं, वर्गमूलानुपात के बाद में घनमूलानुपात करते हैं, ठीक है। अब देखो समझने वाली बात ये कि जो थ्योरी होती है ना कायदे में, वो स्टूडेंट के लिए तो फायदे की होती है, टीचर उल्टा परेशान होता है। क्यों? क्योंकि वो कहता है मैं कुछ इनोवेटिव नहीं दिखा पा रहा। भाई ये तो क्या है, यदि कोई बच्चा अच्छे से पढ़ेगा तो बुक में भी मिल जाएगा, बट सारी बुकों में नहीं मिलता। और इनोवेशन कब होता है? जब क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं। बट मेरा मानना ये है कि यदि कोई सही स्टूडेंट है तो वो पहचान लेगा इस बात को कि टीचर्स के जो स्किल होते हैं वो किस बात पर डिपेंड करते हैं कि वो कहाँ से स्टार्टिंग कर रहा है। मैं चाहता तो मैं क्वेश्चन से स्टार्टिंग कर देता, मैं आपको जादू भी दिखा सकता था बहुत सारे क्वेश्चंस में रेशो Proportion में कि देखो सीधे टिक कर रहे हैं, बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन और आंसर आ रहे हैं। बट ऐसा करने का मतलब है कहीं ना कहीं आपके साथ धोखा हो रहा है। मैं ये काम कर नहीं सकता हूं, तो मैं क्या कर रहा हूं कि भाई मैं ऐसे ही पढ़ाता हूं, मैं स्टार्टिंग करूंगा चैप्टर की नाम से करूंगा, तो मैं उस नाम के बारे में आपको पहले जानकारी दूंगा, फिर उसकी ब्रांचेस बताऊंगा क्या क्या हैं, कैसे कैसे हैं, किन किन ब्रांच पे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद में फिर मैं क्वेश्चन पे आऊंगा, फिर क्वेश्चन को उस थ्योरी से लिंक कराऊंगा, ठीक है। अब ये मैथ्स है, ये लॉजिक है, ठीक है। तो देखो भाई घनमूलानुपात देख लेते हैं एक बार कि नाम से स्पष्ट हो रहा है घनमूल प्लस अनुपात, तो ए अनुपात बी का घनमूलानुपात निकालना है हमें। तो cube root, cube root of A और अनुपात में क्यूब रूट ऑफ बी, ठीक है। इसके एक एग्जांपल ले लेते हैं भाई। जैसे मान के चलो आपसे पूछने लगे आठ अनुपात सत्ताईस का घनमूल अनुपात बताओ। यदि घनमूल निकल पा रहा है तो निकाल दो, नहीं तो वहीं छोड़ दो क्यूब रूट में। तो क्यूब रूट ऑफ एट ratio में क्यूब रूट ऑफ ट्वेंटी सेवन, आठ का क्या हो जाएगा दो, सत्ताईस का क्या हो जाएगा तीन, और आंसर क्या हो जाएगा दो अनुपात तीन, टू रेशो थ्री, दो अनुपात तीन, ठीक है। इसके बाद में दो कंसेप्ट और बचे हैं, उन्हें जल्दी से कर लेते हैं, उसके बाद में क्वेश्चंस करेंगे। यदि हम नेक्स्ट कंसेप्ट की बात करते हैं देन दैट इज विलोमानुपात।
Inverse ratio. जैसा मैं आपसे कहने लगूं ए अनुपात बी का विलोम अनुपात बताओ, तो करने के लिए तो मैं सीधे इसे उल्टा कर दूंगा, ए अनुपात बी, बी अनुपात ए। जैसे दिन का विलोम बताओ तो रात, रात का विलोम बताओ दिन, तो जस्ट उल्टा ही तो होता है। तो उल्टे का मतलब तो ए अनुपात बी दो चीज दे रखी है, तो ये क्या हो जाएगा बी अनुपात ए। लेकिन यदि आपने फंडामेंटल कंसेप्ट इसका क्लियर नहीं किया तो एग्जामिनर इसमें रोक देता है बच्चे को, हंड्रेड परसेंट रोक देगा, वो आपको कंफ्यूज कर देगा। तो हमने क्या किया, इसका फंडामेंटल कंसेप्ट करने की कोशिश की, तो ए अनुपात बी है, ठीक है, तो आप क्या करो, इसको विलोम अनुपात चाहिए, तो विलोम अनुपात होता है वन अपॉन, वन अपॉन मतलब उल्टा, तो ए को उल्टा किया वन अपॉन, बी को उल्टा किया वन अपॉन बी। लेकिन ये बताइए अनुपात की एक खासियत होती है कि यदि अनुपात में समान संख्या से गुणा या भाग करते हैं, if we are multiplying और divide dividing the ratio with the same number then there there will be no impact on answer. यदि हम संख्या को समान अनुपात को समान संख्या से गुणा या भाग करते हैं तो अनुपात पे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तो देखो ये one upon A one upon B है, तो मैंने क्या किया, इन दोनों का एलसीएम क्या है, ए इंटू बी, तो एलसीएम से गुणा कर दो जिससे कि वो लीनियर अनुपात यानी कि लीनियर रेशियो में कन्वर्ट हो जाए, रैखिक अनुपात में बदल जाए। तो ए से ए, बी से बी, तो अब क्या बच गया ये बी अनुपात ए। मैं कहने लगूं आपसे दो अनुपात तीन का विलोम अनुपात बताओ, तो सीधे सीधे तीन अनुपात दो मत लिख देना, इसका फंडामेंटल क्या है one upon two, one upon three. अब ये हमारा क्या है, एक भिन्न के रूप में अनुपात है, इसे रैखिक अनुपात यानी लीनियर रेशो में बदलेंगे तो दोनों का एलसीएम छह, तो छह से यहां गुणा, छह से यहां गुणा, तो दो से कितनी बार तीन बार, तीन से कितनी बार दो बार, तो आया तो यही उल्टा। फिर मैंने ऐसा क्यों बोला कि ऐसा मत लिखना कि it is only applicable for the two terms, ठीक है, यदि दो वैल्यू दे रखी है then it is applicable, then it is okay, ठीक है, आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसी ही वैल्यू तीन होंगी आपके साथ में दिक्कत होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। जिसका एक एग्जाम्पल ले लेते हैं सो that आपको क्लैरिटी रहे थॉट में। मान के चलिए मैं आपसे कहने लगूं दो अनुपात तीन अनुपात चार का विलोम अनुपात बताओ। अब इसका यदि विलोम अनुपात बताना है तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनके लॉजिक क्लियर नहीं है, ठीक है, विदाउट लॉजिक वो क्या करेंगे, चार तीन दो लिख देंगे, जो कि बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत हो जाएगा। तरीका क्या कहता था कि पहले वन अपॉन में लिखो, यदि डिटेल करनी है, शॉर्ट भी बता दूंगा इसका, शॉर्ट भी बताऊंगा, ठीक है। तीनों का एलसीएम बारह, बारह से कर दो मल्टीप्लाई, दो से कितनी बार? छह बार, तीन से कितनी बार? चार बार, चार से कितनी बार? तीन बार। तो छह अनुपात चार अनुपात तीन, ये आंसर हो गया। ठीक है, this is the first method. अब देखो हमने फंडामेंटल कंसेप्ट चेंज ही नहीं किया, वन अपॉन वाले कंसेप्ट से किया, एलसीएम से गुणा किया, सीधे आंसर। सेकंड कंसेप्ट क्या कहता है, व्हाट इज सेकंड कंसेप्ट? यदि मैं सेकंड कंसेप्ट की बात करूं तो जब भी विलोम अनुपात पूछे, विलोम पूछे, विलोम, तो विलोम के लिए दी गई वैल्यूज का एलसीएम ले लो। इनका एलसीएम बारह है, दो से डिवाइड छह बार, तीन से डिवाइड चार बार, चार से डिवाइड तीन बार, तो छह चार तीन ही आ गया। ये सेकंड कंसेप्ट है। थर्ड कंसेप्ट, यदि मैं थर्ड कंसेप्ट की बात करता हूं तो मुझे तो थर्ड वाला ही कंसेप्ट हमेशा अच्छा लगता है। तो मैं यदि बात कर रहा हूं किसकी, ये तीनों अनुपात है, इनका विलोम बनाना है। तो देखो भाई मेरे पास में तीन वैल्यू होनी चाहिए, ठीक है, जिनका मुझे विलोम बनाना है उसकी तीन वैल्यू होनी चाहिए। एक यहाँ रखनी है, ठीक है, एक यहाँ रखनी है, एक यहाँ रखनी है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, जब मुझे ये वैल्यू रखनी है तो मुझे दो, पहले नंबर पे दो है, मुझे दो की जगह पे क्या आएगा ये पता करना है विलोम होने पे, तो मैं दो को छुपा लूंगा। दो की जगह पे क्या आएगा वो पता करने के लिए मैं दो को छुपाऊंगा और बाकी मानों की गुणा कर दूंगा। तो दो को छुपा लो, बाकी की गुणा कर दो, चार तिया बारह। फिर तीन को छुपा लो, बाकी की गुणा कर लो, दूसरे नंबर के, दूसरे नंबर पर तीन है तो दूसरे पे तीन को ही छुपा लो, दूसरे वाले को छुपा लो दूसरे के लिए, तो चार दूनी आठ। तीसरे के लिए तीसरे को छुपा लो, तीन दूनी छह। अब दो से काटो, छह चार। अब बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो ये कह रहे होते हैं कि नहीं सर हमें तो रेश एलसीएम वाला भी अच्छा ही लगा है। बच्चा एलसीएम वाला केवल तब तक अच्छा है जब तक आप एलसीएम सीधे बता पा रहे हो, ठीक है। जैसे वो वैल्यू को इंक्रीज करेगा, बड़ी वैल्यू देने लगेगा, आपको एलसीएम निकालने में ही समय लग जाएगा, ठीक है। तो सबसे बेहतरीन तरीका यदि आपकी समझ में आ जाएगा तो कौन सा है, दिस वन। अब इसको करने का मैंने आपको मेथड आपको बता ही दिया है, वो कंसेप्ट यही है। जैसे मान के चलो ये दो के लिए वैलिड है, सबके लिए वैलिड है, it is only, it is applicable for all the values, इधर the values are two three four कुछ भी हो, दो अनुपात तीन के लिए नहीं चाहिए। पहली वैल्यू चाहिए, पहली को छुपा लो, जो दिख रहा है उनकी गुणा कर दो, तो अकेला तीन ही दिख रहा है, क्या गुणा करोगे तीन ही लिख दो। दूसरा चाहिए दूसरे को छुपा लो, क्या दिख रहा है दो, आ गया आंसर। समझ रहे हो आप? इसका और एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। बिल्कुल एंड टू एंड क्लैरिटी लानी है मुझे, ऐसा नहीं चाहिए मुझे कि कोई कंफ्यूजन रहेगा मेरे स्टूडेंट को, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ऐसा हो सकता है कि मैं भी चमत्कार ना दिखा रहा हूं आपको, ठीक है, बट मेरा मानना ये बच्चा कि मैथ्स में चमत्कार है ना, सिर्फ वाईटी पर काम करते हैं और जो क्लास चल रही होती है उसमें थोड़ी देर के लिए काम करेंगे। जैसे ही आपका एग्जाम आएगा, मेन एग्जाम, आप एग्जाम में जैसे ही अपनी डेस्क के सामने बैठोगे वो सारे चमत्कार गायब हो जाते हैं। फिर क्या रह जाता है, लॉजिक। जिससे फंडामेंटल लॉजिक था क्लियर, वो क्वेश्चन अभी भी सॉल्व कर रहा होता है, लेकिन जिसका फंडामेंटल लॉजिक क्लियर नहीं है वो दिक्कत में आ जाता है, ठीक है। तो देखो भाई अब हम यहाँ क्या करने वाले हैं, अब हम यहाँ पर इस तरीके से लिख रहे हैं। मान के चलिए मैं आपसे कहने लगूं बारह अनुपात तेरह अनुपात चौदह का विलोमानुपात बताओ। Find the inverse ratio of the given expression. ठीक है, तो इसके कई तरीके हो गए। पहला तो वन अपॉन वाले मेथड से जा सकते हैं, उसमें भी एलसीएम निकाल के गुण करनी पड़ेगी। दूसरा एलसीएम ही ले सकते हैं, तो बारह तेरह चौदह का तो एलसीएम अलग ही जाके बैठेगा। क्यों? क्योंकि बारह अपने आप में क्या एक इवन नंबर है, ये भी इवन है, लेकिन इसमें प्राइम नंबर सेवन छुपा हुआ है, ये तो खुद प्राइम नंबर है, तो वैल्यू कहीं जाके बड़ी बनेगी, और ये तो छोटी वैल्यू थी, इससे बड़ी भी हो सकती है। ठीक है, तो मैंने क्या किया, मुझे तीन वैल्यू चाहिए, एक दो तीन, ये तीन वैल्यू चाहिए। तो मैं तीनों के लिए क्या करने वाला हूँ, जब मुझे पहली वैल्यू चाहिए मैं पहली को छुपा लूंगा, बाकी दोनों की गुणा करूंगा नहीं, वैसे ऐसे लिख दूंगा ऐसे करके, जिससे एक फॉर्मेट बन जाए। दूसरी वैल्यू चाहिए, दूसरी को छुपा लूंगा, बाकी की गुणा कर दूंगा, बारह गुणा चौदह। तीसरी वैल्यू चाहिए, तीसरी को छुपा लूंगा, बाकी की गुणा कर दूंगा, बारह गुणा तेरह। ठीक है, दो से काटेंगे इसे सात बार, दो से सात बार, दो से छह बार। अब कुछ कट ही नहीं रहा, तेरह सत्ते इक्यानवे, बारह सत्ते चौरासी, तेरह छह अठहत्तर, और ये आपका आंसर। और ये तो तीन वैल्यू है, तीन से ज्यादा होंगी तो भी आराम से आंसर आएगा, नो नीड टू वरी, कोई चिंता की आवश्यकता ही नहीं है। एक एग्जांपल ले लेते हैं, मान के चलिए आपको दे देता है एक अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार, ऐसा ले लिया हमने, का विलोम अनुपात बराबर क्या। ठीक है, तो देखो जैसे पहले नंबर पर वैल्यू चाहिए तो पहली को छुपाओ, बाकी की मल्टीप्लाई कर लो, दो तिया छः, छः चौक चौबीस। जब हम कर सकते तो सीधे लिख दो, कोई बड़ी वैल्यू तो खाली गुणा का साइन बना के छोड़ दो। दूसरी वैल्यू चाहिए, दूसरी को छुपाओ, बाकी गुणा, चार तिया बारह एकम बारह। तीसरी वैल्यू चाहिए, तीसरी को छुपाओ, चार दूनी आठ एकम आठ। चौथी वैल्यू चाहिए, चौथी को छुपाओ, बाकी गुणा, तीन दूनी छह एकम छह। ठीक है, अब यहां देखो सारे के सारे दो से कट रहे हैं, तो दो से काटो, बारह छः चार तीन, ये आपका आंसर होगा twelve ratio six ratio four ratio three, it will be your final answer. तो देखो मैं चाहता तो वहीं छोड़ देता, एक बार बस विलोम अनुपात की डेफिनेशन बता देता और एक छोटा सा क्वेश्चन करा देता और वहां चमत्कार दिखा देता कि ऐसे कर दो चेंज, पलट के लिख दो आंसर आ जाएगा, but it is not mathematics. तो मैंने क्या किया, पहले विलोम अनुपात बताया, उसका ट्रेडिशनल लॉजिक क्या है, वन अपॉन में जो कन्वर्ट करते हैं वो सिखाया, उसके बाद उसके जो रिसेंट लॉजिक है वो कौन कौन से हो सकते हैं जिनसे कभी आंसर गलत ना आए, वो एलसीएम मेथड लिया, उसके बाद में जो वैल्यू फाइंडिंग मेथड है, ठीक है, जिसमें हम छुपाते हैं, फिल इन द ब्लैंक, रिक्त स्थानों की पूर्ति करते हैं और सॉल्व करते हैं, ये मेथड सिखाया। इसके बाद ये मेथड तीन पे आपको परफेक्ट बनाया, फिर चार पे करा दिया। अब आप कर लेंगे, अब आपको पता चल गया कि इसका पैटर्न क्या बनता जा रहा है। यदि पांच के लिए आ रहा है तो क्या करेंगे, पहली वैल्यू छुपाएंगे, बाकी चार की गुणा, दूसरी वैल्यू के लिए दूसरी छुपाओगे, बाकी चारों की गुणा, इस तरीके से सॉल्व करते रहेंगे, ठीक है। कभी भी वैसे तीन से ज्यादा पूछा नहीं गया, बट पूछता भी है तो we are ready for that, ठीक है, हम उसके लिए तैयार है, हमें कोई दिक्कत नहीं है उसके लिए, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा और आगे बढ़ जाते हैं। जब हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे अब तो यहां से बनता है समानुपात। क्या बनता है? समानुपात, जिसे बोलते हैं हम Proportion। और इसके बाद में कुछ क्वेश्चन कराने स्टार्ट करूंगा। Proportion क्या बनेगा भाई, अब Proportion स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। जब हम Proportion की बात करते हैं समानुपात की, तो किस तरीके से करते हैं, जैसे ए और बी का जो अनुपात है, सी और डी का जो अनुपात है, वो आपस में समानुपात है। समानुपात का मतलब चार बिंदी आती हैं, ये इसका चिन्ह रहता है, इंग्लिश में से Proportion कहते हैं। A ratio B proportion C ratio D. अब होता क्या है कि अनुपात का मतलब क्या होता है, मैंने अभी अभी बताया था आपको। ए अनुपात बी का मतलब ए बटे में बी, सी अनुपात डी का मतलब सी बटे में डी, और समानुपात का मतलब समान हो अनुपात, तो ये समान समान है तो मैंने बराबर लिख दिया। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, तो ए की डी में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या लिखेंगे, ए इंटू डी, बी की सी में मल्टीप्लाई करेंगे तो बी इंटू सी। और ये आपको कई जगह पर डेफिनेशन मिलेगी, सभी बुक्स में मिलेगी कि जब चार पद समान अनुपात में होते हैं, समान अनुपात में होते हैं, तो प्रथम और अंतिम पद का गुणनफल दूसरे और तीसरे पद के गुणनफल के बराबर होता है। इसे इस तरीके से भी बोल देते हैं कि बाह्य पदों का गुणनफल, यानी ये बाहर, इधर से बाहर की तरफ कौन है ए, इधर से बाहर की तरफ कौन है डी, तो बाहर वाले पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल, तो ये आंतरिक पद है, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोल सकते हैं, product of exterior terms is equals to product of interior terms, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल। बच्चों आप निश्चिंत रहना, जो आपके बैचेज जितने भी बाइलिंगुअल होते हैं उसमें पढ़ाने में मुझे कोई इशू नहीं है, दूर दूर तक नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन आपका दोनों लैंग्वेजेस में होता ही होता है, जितनी भी टर्मिनोलॉजी वो मैं आपको बताते ही जाऊंगा, तो मुझे उम्मीद है कि आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो फिलहाल ही आपको क्लियर हो गया है कि यदि हम बात करते हैं किसकी समानुपात की, चार अनुपात चार वैल्यू देगा तो पहला अनुपात वो दूसरे अनुपात के बराबर है, तो ये पहला अनुपात ये बनता है, दूसरा अनुपात ये बनता है, तो ये यदि आपस में बराबर हैं तो हम क्या करते हैं, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल। लेकिन ये जनरेट कहाँ से हुआ है वो मैंने बता दिया, ये अनुपात और ये अनुपात समानुपात है, समानुपात मतलब समान अनुपात है, तो दोनों समान अनुपात है तो दोनों को बराबर लिख दिया और सॉल्व कर दिया, ठीक है। अब इसके क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं वो हम तो धीरे धीरे करके देख लेते हैं। जैसे एक क्वेश्चन ये है, अब ये जो थ्योरी पढ़ी है वो हमारी अब क्लियर यहां से होनी स्टार्ट हो जाएगी। कह रहा है दो अनुपात तीन, पांच अनुपात चार और नौ अनुपात दस का मिश्रित अनुपात बताओ। Find the mixed ratio of two ratio three, five ratio four and nine ratio ten. जब हम इस क्वेश्चन को देखेंगे तो क्वेश्चन को देखो, आप करके देखो अपने एंड से, मुझे उम्मीद है कि आप इजीली इसे कर लोगे, क्योंकि क्वेश्चन में दम नहीं है। क्वेश्चन में जो थ्योरी है वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, ठीक है। तो एक बार इसे आप अपने एंड से ट्राई करें, उसके बाद में फिर मैं कराऊंगा। देखो भाई, इस क्वेश्चन को यदि आप देखते हैं तो इसमें एक बात स्पष्ट हो जाती है, दो अनुपात तीन कह रहा है पांच अनुपात चार कह रहा है नौ अनुपात दस, इनका आपको समानुपात बताना है, ठीक है। तो किस तरीके से करेंगे आप, इनकी सबकी आप मल्टीप्लाई करेंगे अग्रपदों की, इसकी, इसकी और इसकी। अग्रपदों की मल्टीप्लाई करेंगे तो two into five into nine upon three into four into ten. Solve करेंगे तो तीन से कितनी बार काटेंगे, तीन बार, पांच दूनी दस से दस कैंसिल हो गया, तो तीन बटे चार का मतलब तीन अनुपात चार। आंसर क्या हो जाएगा, तीन अनुपात चार हो जाएगा। ठीक है, तो three ratio four will be will be your final answer. ठीक है, वो कैसे हुआ, क्यों हुआ, मिश्रित अनुपात क्या है, इसे कैसे कहते हैं, सॉल्व कैसे करते हैं, डुप्लीकेट रेशो का क्या सेंस होता है, वो सारी चीजें वो आपकी क्लियर हैं। आपके माइंड में क्लैरिटी है कि ये कोई चमत्कार नहीं, वो इसी तरीके की टर्मिनोलॉजी थी, नाम में स्पष्ट है, मिश्रित कर रहा है, मिश्रित मतलब मिक्स करना चाह रहा है। तो इनका तरीका क्या होगा भाई, अग्रपद को अग्रपद के साथ मिक्स करेगा, पश्चपद को पश्चपद के साथ, एंटीसीडेंट को एंटीसीडेंट के साथ, कॉन्सिक्वेंट को कॉन्सिक्वेंट के साथ में करेगा। ठीक है, जैसे ही एक सीएचएसएल का क्वेश्चन कर लेते हैं। ये कह रहा है तीन अनुपात चार और छह अनुपात सात का मिश्रित अनुपात छत्तीस अनुपात एक्स है, तो एक्स का मान बताओ। अब ये सीएचएसएल में आया तीन आठ दो हजार तेईस में, तो आप इसे करेंगे। यदि आप इस क्वेश्चन को देखेंगे तो क्वेश्चन बहुत आसान है, ये बहुत आसान है बच्चा। देखो इसे करने का तरीका है क्या, ठीक है, वास्तव में कह रहा तीन अनुपात चार और छह अनुपात सात, जब आप इनका मिश्रित अनुपात निकालेंगे तो कायदे में देखा जाए तो इन दोनों की मल्टीप्लाई होगी, इन दोनों की मल्टीप्लाई होगी, तो क्या लिखोगे छह तिया अठारह और बटे में क्या लिखोगे सात चौक अट्ठाईस। भैया हमें तो मिश्रित अनुपात यही लग रहा है, हमें तो यही लग रहा है। क्वेश्चन कह रहा है ये नहीं है, मिश्रित अनुपात छत्तीस अनुपात एक्स है, छत्तीस अनुपात एक्स। अब ये भी मिश्रित अनुपात है उसी चीज का जो दे रखी है क्वेश्चन में, ये भी वही मिश्रित अनुपात है जो क्वेश्चन में दे रखा है। तो जब दोनों ही मिश्रित अनुपात हैं तो आपस में क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए। जब ये बराबर होने चाहिए तो हमने क्या किया, देखो अठारह से काटा, अठारह दूनी छत्तीस दो बार, और x बराबर अट्ठाईस दूनी छप्पन, और ये आपका फाइनल आंसर है। तो अब आप देख रहे होंगे कि जो क्वेश्चंस पूछे गए प्रीवियस ईयर में वो इस थ्योरी पे पूछे गए हैं। ऐसा नहीं कि मैंने ऐसे ही करा दिया आपको कि नहीं चलो यार एक काम करते हैं इसे समझ लेते हैं। हाँ, यदि नहीं भी पूछे गए होते ये एक अलग बात है कि कराता तो मैं फिर भी, क्यों कराता, क्योंकि जिस चैप्टर को आप पढ़ने जा रहे हो उसके बेसिक्स आपके बिल्कुल एंड टू एंड क्लियर होने चाहिए, तभी आपको पढ़ने में आनंद आएगा, तभी आपका मैथ्स इंप्रूव होगा। ठीक है, चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्या है अगला क्वेश्चन। कह रहा तीन अनुपात चार के लिए निम्न मान बताइए। ठीक है, ये तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं इसमें। नंबर एक विलोम अनुपात जिसे इनवर्स रेशो बोल रहा है वो, नंबर दो वर्गानुपात जिसे वो डुप्लीकेट रेशो कह रहा है इंग्लिश में, नंबर तीन घनानुपात जिसे वो ट्रिप्लीकेट रेशो कह रहा है। तो आप इसे अपने एंड से करें, फिर इसे मैं कराऊंगा। देखो तीन अनुपात चार की बात कर रहा है, तो तीन अनुपात चार, तो नंबर एक पे जब हम बात करेंगे किसकी, विलोम अनुपात, तो तीन अनुपात चार है तो पहले नंबर पे तीन है उसे छुपा लो, क्या दिख रहा है चार। फिर दूसरे नंबर पे चार है, चार को छुपा लो, क्या दिखेगा तीन, तो ये आ गया पहला आंसर। नंबर दो पे क्या है, वर्ग अनुपात, तो तीन अनुपात चार, तो तीन का वर्ग अनुपात में चार का वर्ग, तो तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह।
नंबर तीन घन अनुपात, तो इनके घनों का अनुपात, तीन का घन अनुपात में चार का घन, तो तीन का घन तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और चार का घन चार चौक सोलह चौका चौसठ, तो ये सत्ताईस अनुपात चौसठ है। ठीक है, ये तीनों के तीनों क्वेश्चन आपके डन हो गए। क्यों डन हो गए? क्योंकि आपकी थ्योरी क्लियर है, आपको पता है इनवर्स रेशियो कैसे निकालते हैं, वर्ग अनुपात कैसे निकालते हैं, घन अनुपात कैसे निकालते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव कर जाते हैं। इस क्वेश्चन को करते हैं, इसके बाद में फिर हम चेंजेस करेंगे। चार क्वेश्चन पूछे गए इससे रिलेटेड आपसे, और मुझे उम्मीद है कि आप चार के चारों प्रश्नों को बहुत अच्छे से कर देंगे सॉल्व। यदि बात करें क्वेश्चन की, क्वेश्चन कह रहा है नौ अनुपात चार के लिए निम्न मान ज्ञात करो। नंबर एक विलोम अनुपात, नंबर दो वर्गमूल अनुपात, नंबर तीन घन अनुपात, नंबर चार वर्ग अनुपात। यदि हम इसकी बात करते हैं तो नंबर एक पे वो कह रहा है हमसे विलोम अनुपात, तो नौ चार पहले को छुपाओगे चार दिखेगा, दूसरे को छुपाओगे नौ दिखेगा, आंसर क्या बन गया चार अनुपात नौ। दूसरा वर्गमूलानुपात, वर्गमूलों की यदि हम बात करते हैं तो इन दोनों के वर्गमूल लेंगे, नौ का वर्गमूल और चार का वर्गमूल। तो नौ का वर्गमूल क्या होता है बच्चों? तीन, और चार का वर्गमूल दो, तो ये बन गया तीन। यदि हम तीसरे क्वेश्चन की बात करते हैं तो तीसरा क्वेश्चन क्या है? घन अनुपात। घन अनुपात में ट्रिप्लिकेट रेशियो, तो नौ और चार का ट्रिप्लिकेट यानी घनों का अनुपात, तो नौ और चार, तो नौ का क्यूब अनुपात में चार का क्यूब, नौ का क्यूब सात सौ उनतीस, चार का क्यूब चार चौक सोलह चौका चौसठ, आपका आंसर आ गया। नंबर चार पे यदि हम बात करें तो नंबर चार पे वर्ग अनुपात यानी कि डुप्लीकेट रेशियो, तो डुप्लीकेट नौ और चार का डुप्लीकेट क्या बनेगा भाई? नौ और चार का डुप्लीकेट क्या बनेगा? स्क्वायर कर दो, डुप्लीकेट बन जाता है। तो नौ का वर्ग इक्यासी, चार का वर्ग सोलह, इक्यासी अनुपात सोलह। तो चार के चारों क्वेश्चनों के आपके आंसर आप आ रहे हैं। क्यों आप आ रहे हैं? क्योंकि आपकी जो लॉजिक है और जो आपकी थ्योरी है वो बिल्कुल एंड टू एंड क्लियर है। ठीक है, फिर इस तरीके से पूछ लेता है। इससे ज़्यादा अच्छा है कि आप इसे करें। ये पूछा तो यूपी पुलिस कांस्टेबल में गया है, बट फिर भी अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है two x plus three ratio में फाइव एक्स प्लस फोर, तीन अनुपात चार का तीन गुना अनुपात यानी ट्रिप्लिकेट रेशियो, तो एक्स का वर्ग ज्ञात करो। यदि वर्ग की बात करिए तो देखो सारे ही वर्ग दे रखे हैं, नहीं तो मैं ऑप्शन में भी कुछ ना कुछ दिमाग लगाता। तो देखो मैं इसकी थ्योरी पहले फंडामेंटल, पहले डिटेल फिर शॉर्ट। तो कह रहा है टू एक्स प्लस थ्री अनुपात में five x plus four, ये जो दोनों हैं ये वास्तव में तीन और चार के तीन गुना अनुपात है। तो तीन गुना अनुपात वास्तव में गुणा तीन करते हैं, लेकिन ये तीन गुना नहीं है, इंग्लिश में देखो ट्रिप्लीकेट है। यहां भी देखो क्या लिखा है, ट्रिप्लीकेट, इसका मतलब ये गलती से तीन गुना लिखा हुआ है। ये क्या कहना चाह रहा था यहाँ पे, घनानुपात। और ये मेरी टाइपिंग मिस्टेक नहीं है, ये एग्जाम ने ही ऐसा दिया था। तो मैंने चेंज क्यों नहीं कराया, मैंने चेंज जानबूझ के नहीं कराया कि यदि आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको दोनों दिमाग लगाने हैं, गुणा तीन करके भी जाना है, घनानुपात निकाल के भी जाना है। तो यहाँ तो मुझे पता है कि घनानुपात था, मैंने इंग्लिश देख ली, ट्रिप्लीकेट है, यहाँ भी ट्रिप्लीकेट है, तो ट्रिप्लीकेट मुझे पता है। ये जो दोनों है ना ये ट्रिप्लीकेट है, किसके, तीन और चार के। तो तीन का ट्रिप्लीकेट क्या होता है, तीन का क्यूब, चार का ट्रिप्लीकेट क्या होता है, चार का क्यूब। ये दोनों बराबर रहेंगे क्योंकि ये भी ट्रिप्लीकेट है, ये भी ट्रिप्लीकेट है, ठीक है, तीन और चार के। तो इसे लिख दो two x plus three upon में फाइव एक्स प्लस फोर, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, चार चौक सोलह चौका चौंसठ, गुणा कर दे इसकी इधर इसके इधर, सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस और सत्ताईस चौका एक सौ आठ, चौंसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, चौंसठ तिया एक सौ बानवे, तो एक सौ पैंतीस एक्स और एक सौ अट्ठाईस एक्स, इन दोनों का अंतर क्या है, सेवन एक्स, और इन दोनों का अंतर क्या है, चौरासी। तो सेवन एक्स की वैल्यू चौरासी, तो एक्स बराबर कितना, बारह, और एक्स बराबर बारह इसका आंसर हो गया। अब इसने स्क्वायर पूछा एक्स का, तो एक्स स्क्वायर बराबर बारह का स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस। ये इसकी डिटेल अप्रोच हो गई। लेकिन डिटेल में हम बच गए, क्यों बच गए, क्योंकि तीन और चार दे रखे थे, तो इनके जो घनानुपात हैं वो छोटे थे, तीन का घन सत्ताईस, चार का घन चौंसठ, और मेरी कैलकुलेशन ठीक थी, हो सकता है आपको सत्ताईस गुणा पांच करने में थोड़ा समय लगे, चार करने में, लेकिन मेरी कैलकुलेशन थोड़ी ठीक थी तो मैं थोड़ा सा फास्ट चला गया। आपको हो सकता है इसमें भी समय लगे, लेकिन यदि सोचो सोचो ना दिमाग लगा के, यहाँ पे नौ होता यहाँ ग्यारह होता, तो नौ का क्यूब सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस की गुणा पांच में, सात सौ उनतीस की गुणा चार में, ग्यारह का क्यूब कितना होता है वन थ्री थ्री वन, उसकी गुणा दो में, उसकी गुणा तीन में, और फिर उससे सॉल्व करो। और यहां भी वैल्यू बड़ी होती है, फिर तो मारे जाओगे भाई, आंसर आ जाएगा, लेकिन टाइम टेकिंग हो गया। तो हमें इससे बचना है। इससे बचने का तरीका क्या है, इससे बचने का बड़ा सिंपल सा तरीका है, वो तरीका हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। देखो ये बताइए, तीन और चार का घन अनुपात, तीन का घन सत्ताईस, चार का घन चौसठ, तो ये लीस्ट फॉर्म में है अपनी। जब ये लीस्ट फॉर्म में होते हैं तो लीस्ट फॉर्म में क्या करो कि यहां से कंपैरिजन कर लो। कंपैरिजन कैसे करेंगे, ये जो वैल्यू है वो इस वैल्यू के बराबर है, ठीक है। तो कैसे करोगे, हम कह सकते हैं two x plus three बराबर ट्वेंटी सेवन। तो टू एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी सेवन में से थ्री गए ट्वेंटी फोर, चौबीस। एक्स का मान कितना हो गया बारह, एक्स का मान कितना हो गया बारह, खत्म। यदि मन संतुष्ट ना हो तो यहां नीचे रख के देख लो वैल्यू, यहां रखो एक्स की वैल्यू बारह पंजे साठ, साठ और चार चौसठ, तो चौसठ ही आ रहा है। इसका मतलब जो आपने स्टेप्स उठाए बिल्कुल सटीक उठाए, बिल्कुल सही स्टेप्स हैं वो। तो अब यहाँ पे x का स्क्वायर कर दो तो बारह का स्क्वायर हो जाएगा बराबर एक सौ चौदह। मतलब आप उस क्रॉस मल्टीप्लीकेशन से जिससे कि कैलकुलेशन बढ़ सकती थी उस पूरे से बच गए, उस पूरे से बच गए। अब आप कहोगे सर इसका इतना ही बड़ा क्या बेनिफिट है, हम तो कर ही लेते, कर लेते तो अगला वाला क्वेश्चन दे रहा हूं उसे कर लेना डिटेल में। जब आप उसे डिटेल में करोगे और फिर शॉर्ट में करोगे तो आपका मन खुश हो जाएगा अपने आप ही, ठीक है, आपको पता चलेगा आपने क्या सीखा है। तो ये एग्जाम में आया था, आया तो ये भी यूपी पुलिस के एग्जाम में ही था, कौन सा, ये ये वाला, यस। तो जब आप इस क्वेश्चन को करेंगे तो आपको यहां से और अच्छा आइडिया हो जाएगा इसके बारे में। तो देखो इसे मैं ही बता देता हूं बिना देरी किए, यदि आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आप वीडियो को यहीं पे पॉज कर लेना और देख लेना, सॉल्व कर लेना। जब हम यहाँ पर देखेंगे इसे तो ten x plus five upon forty two x plus eight बराबर पाँच का घन अनुपात एक सौ पच्चीस, आठ का घन अनुपात पाँच सौ बारह, क्योंकि अब हमें तीन गुने से मतलब नहीं, हमें ट्रिप्लिकेट कह रहा है वो, ठीक है। अब देखो यदि आपने यहां से आगे बढ़े तो 125 की गुणा बयालीस में, 125 की गुणा आठ में, 512 की 10 में, 512 की 5 में, और फिर बैलेंस करना, x को एक तरफ ले जाना, न्यूमेरिकल वैल्यूज को एक तरफ ले जाना, भाई आपके लिए दिक्कत हो जाएगी, सीरियसली दिक्कत हो जाएगी। तो बचने का तरीका क्या है, ऊपर वाली वैल्यू सॉल्व कर लो, टेन एक्स बराबर पांच इधर जाके माइनस हो जाएगा एक सौ बीस, टेन एक्स की वैल्यू एक सौ बीस है, जीरो से जीरो कट गया, एक्स बराबर कितना आ गया बारह, एक्स बराबर कितना आ गया बारह, बारह का क्यूब कर दो वन सेवन टू एट, खत्म। ठीक है, तो उम्मीद है ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी और समझ में आनी भी चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव कर जाते हैं। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे थे, अब उन्हें रहने देते हैं, इसे देखते हैं। एक्स अनुपात सोलह समानुपात तिरसठ अनुपात छत्तीस, तो एक्स का मान बताओ। You have to find out the value of x.
तो इसमें क्या होगा, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल। तो छत्तीस एक्स बराबर सोलह गुणा तिरसठ, नौ से चार बार, नौ से सात बार, चार से चार बार, एक्स बराबर सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस आंसर आ गया आपका, ट्वेंटी एट आपका फाइनल आंसर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन भी काफी पॉपुलर है, इसमें काफी बच्चों को दिक्कत होने लगी, मतलब कैलकुलेशन की वजह से, अदरवाइज तो इजी क्वेश्चन है। जब आप इस क्वेश्चन को करोगे तो आप क्या करोगे, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल, तो वहां से तो हो ही जाएगा ये, बट चलो वहां से बता देता हूं, उसके बाद में शॉर्ट करने में मजा रहेगा। दो हजार एक एक्स बराबर में five one eight seven into में वन थ्री थ्री फोर। मुझे एक बात स्पष्ट हो रही है कि दो हज़ार एक, दो और एक तीन, यदि किसी संख्या के अंकों का योगफल तीन से कटता है तो वह संख्या तीन से पूर्णतः विभाजित हो जाती है। If the sum of digits is divisible by three then the number itself will be divisible by three. तो संख्या भी तीन से विभाजित होती है। तो देखो ये तो तीन के योगफल से कट रहा है, तीन से कट रहा है इसका योगफल अंकों का, आठ सात पंद्रह और ये भी कट रहा है भाई साहब, बिल्कुल कट रहा है, तो तीन से काटो, तीन छिंग अठारह, तीन छिंग अठारह, तीन सत्ते इक्कीस, तीन से काटो वन सेवन टू नाइन। अब देखो छह, यहाँ पर देखो सात है, यहाँ चार है, सात दूनी चौदह है, दो से गुणा करके देखो, सात दूनी चौदह का चार, एक कैरी, छह दूनी बारह और एक तेरह का तीन, एक कैरी, छह दूनी बारह और एक तेरह, बिल्कुल ये डबल है, डबल है तो दो से काट, तीस से काटो दो बार। X बराबर सत्रह सौ उनतीस गुणा दो, सत्रह सौ दूनी चौंतीस सौ और उनतीस सौ दूनी उनतीस दूनी अट्ठावन, तो चौंतीस सौ अट्ठावन, ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, चौंतीस अट्ठावन आपका फाइनल आंसर, ठीक है। अब दूसरा मेथड क्या है, यदि आपको बचना है इसकी कैलकुलेशन से, what is the second method behind it. तो सेकंड मेथड कहता है कि ये तो चलो तीन का हमें मल्टीपल मिल गया इत्तेफाक से, ना मिलता तो, तो क्या होता भाई साहब, तो, तो दिक्कत हो जाती है। तो इसके करने का तरीका क्या है, आप लिखें x और दो हज़ार एक की गुणा करोगे, बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल। ये आप मन ही मन में सोचोगे, ये तो मैं लिख रहा हूं समझाने के लिए, ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो ये बताओ, राइट लेफ्ट साइड में जो भी वैल्यू आएगी वही वैल्यू राइट साइड में आएगी, ये तो बात आप मानते हो, माननी भी चाहिए, ठीक है, बिल्कुल स्पष्ट बात है। यदि ऐसी बात है तो क्या मैं ये कह दूं कि राइट साइड में जो भी वैल्यू आएगी उसके लास्ट में क्या आएगा, लास्ट वाले अंकों को गुणा कर दो, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस का आठ, इसके लास्ट में आठ है तो ऑब्वियस सी बात है कि लेफ्ट साइड में जो वैल्यू बनेगी उसके लास्ट में भी आठ ही आएगा, क्योंकि ये एक ही जैसी तो वैल्यू बनेगी, जो यहाँ आएगा वो यहाँ आएगा, तो यहाँ आठ है तो यहाँ भी आठ आएगा। अब ये बताओ, इकाई का अंक लगा दो, यहाँ एक दे रखा है तो x क्या हो सकता है इन चारों में से कुछ भी, तो यदि मैं एक की गुणा सात में करूंगा, इस वाले सात में, यदि मैं एक की गुणा, यदि मैं इस एक की गुणा यहाँ सात में करूंगा तो एक गुणा सात तो सात होता है, आंसर नहीं बनेगा। यदि मैं इस एक की गुणा यहाँ वाले सात में करूंगा तो यहाँ भी सात बनेगा, आंसर नहीं हो सकता। यदि मैं एक की गुणा आठ में करूंगा तो एक गुणा आठ आठ हो सकता है। यदि मैं एक की गुणा तीन में करूंगा तो यहाँ तीन भी नहीं हो सकता। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, क्योंकि यहीं आठ बनना है और आठ यहाँ भी बना था तो आठ यहाँ भी बनना चाहिए था। तो यदि हम इसे मैच करके देख रहे हैं तो केवल एक ही स्थिति ऐसी आ रही है जिसमें कि क्या बना है, आठ बना है, तो ये आपका आंसर बन जाएगा। ठीक है बच्चों, इस तरीके के और भी बहुत सारे लॉजिक हैं। कायदे में देखा जाए तो मेरे पास दो ऑप्शन थे, एक तो ये कि मैंने चमत्कार दिखाऊं बच्चों को, देखो भाई मेरे को कितना बढ़िया मैथ्स आता है, ठीक है। दूसरा मैंने फंडामेंटल कंसेप्ट क्लियर कराऊं कि भाई मैथ्स मुझ पे कितना आता है ये मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है आप कितना सीख रहे हैं। और मैथ्स में क्या है, चमत्कार से अलग रहो और लॉजिक पे विश्वास करो। तो मैंने लॉजिक क्लियर किए, आपके एक एक टर्मिनोलॉजी क्लियर की है। अभी इसके बाद में तो और कई सारी चीजें जहां पे सच में कैलकुलेशन में बहुत आसान बना लेता, ठीक है। अब इसके बाद आप क्या पढ़ोगे कि प्रत्येक संख्या में क्या जोड़ें कि संख्याएं समानुपातिक हो जाएं, प्रोपोर्शन में बन जाएं, वहां बहुत शॉर्ट तरीके बताऊंगा मैं आपको। चतुर्थ अनुपात कैसे निकालते हैं, देखते ही कैसे टिक कर देंगे, वो तरीके बताऊंगा, क्योंकि लॉजिक क्लियर है अब आपके, ठीक है। तृतीय अनुपात जैसे थर्ड Proportion कहते हैं वो कैसे निकालेंगे वो भी बताऊंगा मैं आपको। मीन Proportion कैसे निकालते हैं वो भी सॉल्व कराऊंगा। आय के खर्चे के क्वेश्चन कौन कौन से होते हैं, किस तरीके से उन्हें टैकल करते हैं, वो सारे तरीके बताऊंगा। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो आगे आने वाले हैं, बट मुझे उम्मीद है कि आपको ये तरीके समझ में आने लगे होंगे, और समझ में आने लगे तो मैथ्स का तो तरीका ये होता है कि बस आपको समझ में आने लगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक की क्लास, कंसेप्ट, लॉजिक सभी आपको बहुत अच्छे से समझ भी आए होंगे और पसंद भी आए होंगे। तो इसी उम्मीद के साथ कि ये सेशन आपको पसंद आए होंगे, सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे फिर से मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।